फ्रेंड्स, snappygirl जिनका एक वीडियो आया था कि उन्होंने अपने बारे में रखा था कि लोग मुझसे जो सवाल पूछ रहे हैं, संभालने के लिए, सुधरने के लिए हिम्मत चाहिए होती है। जैसे कि आप लोग जानते हैं, अगर किसी महिला का पति डेथ कर जाता है और उसे बहुत क्या स्थिति रहती होगी, अगर आप किसी के साथ भी घटना घटती है तो बहुत दुखद रहती होगी, ये बात हम महसूस कर सकते हैं, महिला है तो सोच कर भी दुख होता है तो तो बहुत मुश्किल घड़ी होती होगी जब जिस महिला को बर्दाश्त करना पड़ता है। दूसरी बात, दूसरी बार ये घटना होती है तो असहनीय होता है। लोगों ने इस बात का इतना तमाशा उड़ाया, इतना ज़्यादा, मैंने, आपने देखा होगा मेरे चैनल पे नहीं आया, जबकि टॉपिक जब समाज को गलत चीज़ें दिखाने की होती है मैं उस पर वीडियो बनाती हूँ। आरती पर मैंने वीडियो बनाया, प्रिया रोहन पर मैंने वीडियो बनाया, ऑलरेडी जो यूट्यूबर गलत कर रहे थे, अश्लीलता फैला रहे थे, उन लोगों पर मैं वीडियो लेकर आई। राजवीर एक ऐसा संवेदनशील मुद्दा था, एक इतना पारिवारिक को तोड़ देने वाली कहानी थी, एक ऐसी घटना है जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। snappygirl केवल इक्कीस बाईस साल की उम्र में दोबारा विधवा हो जाती है। विधवा सब कितना श्राप होता है, और कई लोगों ने उसको इतनी बुरी तरीके से, यार किसी की मौत का भी तमाशा बना दो, इंसानियत मर चुकी है, समाज से कहाँ चली गई इंसानियत। सोशल साइट पे हो उसको कमेंट कर करके इसकी कुंडली में दोष है, इसका ये है वो है, तमाम ये सब चीज़ें एक महिलाएं ही महिला पे सवाल उठा रही है। बहुत दुख होता है, किस कौन सी सदी के इंसान हो तुम, समझ नहीं आ रहा। जहाँ पे हमारा देश तरक्की कर रहा है, हमारा साइंस तरक्की कर रहा है, हमारी टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, तो आपकी बुद्धियों में इतनी गंध कहाँ से भर गई, समझ नहीं आता। लोगों ने राजवीर की मौत को अपना व्यूज का जरिया बना लिया। अगर कोई सही चीजें दिखा रहा है तो उसको ट्रोल कर रहे हैं कि आप व्यूज के लिए कर रहे हो, सिर्फ उसकी कहानी दिखा रहे हो, कोई सच दिखाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन आप जो उसको गलत गलत चीजें दिखा रहे हो, क्या है। snappygirl अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहती है, जो कि हर किसी को हक है अपने जीवन को जीने का, अपने जीवन को आगे बढ़ाने का हर किसी को अधिकार है। आपको कोई अधिकार नहीं है किसी की जिंदगियों से उसकी खुशियां को छीन लेने का। जब आप किसी को कुछ दे नहीं सकते तो उसमें जहर बनने की टूट टूट बनकर टूटने की जरूरत नहीं है। कोई औरत दोबारा उठने की कोशिश कर रही है, उसके बच्चे हैं, उसका परिवार है, तो आप नहीं चाहते वो दोबारा उठे। किसी पे अंगुली उठाते हो ना, जब आप यूं अंगुली उठाते हो तो यकीन रखो कि वो पांच अंगुली, चार, पांच में से एक अंगुली तो आप दूसरों पर उठाते हो, लेकिन चार अंगुलियां आपके खुद के ऊपर उठती हो। ऊपर वाले को हिसाब देना होता है, उस चीज को याद रखो। एक महिला बनकर सोचो, आप उसको अपने, अपने आप को उसकी जगह रख के देखो। ये घटना अगर उसकी जगह आप होते और आपके साथ भगवान न करे ऐसी कोई घटना घटती, तो उसके बाद अगर लोग आपको समझाने के बजाय आपको संवेदना देने के बजाय आप पे अंगुलियां उठाते, तो आप कैसे फेस करते? जबकि आप इतना टूट चुके होते कि आपको सहारे की ज़रूरत होती, लेकिन लोग सहारा देने के बजाय आपको धक्का देते, आपको हर मुश्किल घड़ी में धकेल देते, आप पे इतने सारे ब्लेम लगा देते, तो आप कहाँ सुधरते? दोस्तों, इंसानियत रखो अपने दिल में, इंसानियत को जिंदा रखो। ज़रूरी नहीं है व्यूज़ के लिए लोग करें, उसके चाहने वाले हैं तो वो सच भी दिखाते हैं। उस सच्चाई को क्यों आप लोग गलत तरीके से पेश करना चाहते हो? जब किसी का भला नहीं कर सकते हो तो किसी को गलत कहने का आपको क्या अधिकार है? बहुत दुख होता है ऐसी मानसिकता के लोगों को देख के, बहुत अफसोस होता है कि हमारा समाज तरक्की नहीं कर रहा, हमारे लोग इतने गंद में जा चुके हैं, उन्हें इंसानियत भी नजर नहीं आती। राजवीर एक ऐसा मुद्दा है, snappygirl इतनी चर्चित है, इतने अच्छे उनके वीडियोज होते थे, उनका एक परिवार टूटकर बिखर गया। आप लोगों ने, कुछ लोगों ने व्यूज का जरिया बना लिया, कुछ लोग अगर सही के लिए वीडियो बना रहे तो उनको ट्रोल किया जा रहा है। तो ये क्या चीज़ है यार, किसी की मौत का भी तमाशा बना दो। आपको अगर सवाल उठाना है, जो अश्लीलता गंद फैला रहे हैं उनके खिलाफ आवाज उठाइए, हमारा पूरा सपोर्ट रहेगा आपको। उनके खिलाफ क्यों नहीं? उर्फी जावेद का ही ले लीजिए वीडियो, आप कभी सवाल नहीं उठा सकते हो ना, तो आप ले लीजिए। जो आ, कुछ ऐसे लोग हैं उनके लिए अगर हम वीडियो बनाते हैं, उनको गलत चीज़ों को अगर हम सामने लाने की कोशिश करते हैं तो आप हमारे पीछे पड़ जाते हो। snappygirl, उसके पति की डेथ हो गई तो उसकी जिम्मेदार आप उसको मान रहे हो। शर्म करो, डूब मरो। ये घटना आपके परिवार में हो जाए तो आप क्या करोगे मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे पता है कई लोग जिनके दिमाग में नकारात्मक चीज़ें भरी होती ना, वो कभी सही तरीके से सोच नहीं सकते। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो लंबा हो जाता है, आप स्किप कर देते हो, इसलिए वीडियो शॉर्ट में बना रही हूँ। राजवीर के जो घर में घटना हुई, भगवान से माता रानी से दुआ करती हूँ उसके परिवार को सहने की शक्ति देना, उसकी दो छोटी बच्चियां हैं, पर परिवार है, उसे सहन शक्ति देना माता रानी, कि उन्हें इतनी हिम्मत देना sapana chodhary को कि वो अपने परिवार के दुख को भुला तो नहीं सकती, हम सब जानते हैं, लेकिन उसे इतनी शक्ति देना वो इतनी मजबूत बन जाए अंदर से, अपनी बच्चियों के लिए एक बाप भी बन सके, अपने बूढ़े सास ससुर के लिए बेटा बन के खड़े हुए। भगवान से दुआ करती हूँ उस महिला को एक शक्ति देना। वो केवल एक यूट्यूबर नहीं है, एक वायरल गर्ल नहीं है, वो एक महिला है जिनने अपने दो दो पतियों को खोया है, जिनकी दो बच्चियों ने अपने बाप को खोया है और जिनके सास ससुर ने अपने दो जवान बेटों को खोया है। तो रहम करें ऐसे लोगों पे प्लीज। अगर किसी का कुछ अच्छा नहीं कर सकते तो किसी का बुरा मत करिए। ऊपर वाला जब उसकी लाठी में आवाज नहीं होती है, कब किस पर टूट पड़े पता नहीं होता है, तो उस पर दोष देना बंद कीजिए। सपना ने अपने बयान दिए हैं और धीरे धीरे अपने आप को रिकवर करे, भगवान करे, जल्द से आए वो सोशल साइट पे आए, हम लोग उससे बात करें। एक वीडियो उनका आया था, तो भगवान से दुआ करती हूँ कि उनको सहन शक्ति दे, मजबूती दे, आगे बढ़ने की हिम्मत दे। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने बहुत प्यार दिया मुझे। दो महीने में मेरे चैनल को बहुत सारा प्यार दिया, मेरा चैनल दो महीने में मोनेटाइज हो गया। आगे इसी तरीके मैं एक सोशल वर्कर हूँ, समाज में महिलाओं के हित के लिए कार्य करती हूँ। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा होगा और आ रहा है। आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स मुझे सब चीज़ें मोटिवेट करते हैं मुझे। और डेली सुबह आठ बजे मेरा वीडियो आता है, उस पर अपने प्यार बनाइएगा। और डेली रात आठ बजे मैं लाइव आती हूँ, जब रात में नहीं आती हूँ, दिन में दो बजे लाइव आती हूँ। तो लाइव से जुड़ के सपोर्ट करें। मैं ऑलरेडी मैं विकलांग महिलाओं को सपोर्ट करती हूँ, उन्हीं के लिए मैंने चैनल बनाया है। तो ऐड के साथ वीडियो देखेंगे तो मैं उन लोगों को और हेल्प कर पाऊंगी। तो thank you आपका दिल से। अगर आने वाले समय में आगे आप मेरी वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले आगे मेरे और वीडियो आप तक पहुँच सके। दिल से आपका धन्यवाद।